नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Zoho Books सॉफ्टवेयर की। और Zoho Books सॉफ्टवेयर के अंदर आज हम सीखने वाले हैं बहुत ही सिंपल और बहुत ही कमाल के ट्रिक। यानी अगर आप लोगों को Excel फाइल के ऊपर दिया हुआ है बहुत सारा स्टॉक और आपको वो फटाफट से क्या करना है, Zoho Books के अंदर उसे इंस्टॉल करना है फटाफट, तो ये कैसे कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। चलिए देखते हैं ये कैसे होगा। तो इसके लिए आपको सिंपली जाना है आइटम वाले ऑप्शन पर और यहां पर इसको करने से पहले आप लोगों को एक बात और बता दूं कि अगर आप लोगों को Zoho Books का लॉगिन करना पता नहीं है तो आप हमारी ये वाली वीडियो जरूर देखें। इसमें आप लोगों को Zoho Books के अंदर कैसे एंटर करना है और कैसे लॉगिन करना है ये सारे मेथड्स बता दिए गए हैं और एक डेमो भी दे दिया गया है। चलिए फिलहाल बात कर रहे हैं एक स्पेसिफिक पॉइंट की जिसका नाम है आइटम कैसे इंपोर्ट करें Excel फाइल के थ्रू। इसके लिए आपको जाना होगा आइटम पर और आइटम पर जाने के बाद यहां पर आइटम नाम का ऑप्शन मिल जाएगा जिसपे आपको क्लिक करना है। और आप देख सकते हैं यहां पर मैंने कुछ आइटम जो है इंपोर्ट कर रखे हैं, लेकिन ये आइटम तो मेरे पहले के किए हुए हैं। आपको मैं दिखाता हूं नए आइटम इंपोर्ट कैसे किए जाते हैं। यहां पर आपको थ्री डॉट्स पर जाना है और यहां पर आपको इंपोर्ट आइटम पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इंपोर्ट आइटम पर क्लिक करेंगे यहां पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा जिसके अंदर यह पूछेगा कि भाई बताइए जो आइटम आप इंपोर्ट करना चाहते हैं उसकी फाइल कहां पर है, जो Excel फाइल है, सीएसवी फाइल है, टेक्स्ट फाइल है, कहां पर है, तो वो पूछ रहा है। लेकिन अभी आपके पास कोई फाइल नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, यहां पर एक सैंपल फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली इस पे क्लिक करिए और ये सैंपल फाइल आपकी डाउनलोड हो जाएगी। अब इस सैंपल फाइल के अंदर आप देखिए इसी फॉर्मेट के अंदर आप लोगों को अपना जो है डेटा इंपोर्ट करना है। अब आपको इस फॉर्मेट में जरा ध्यान से देखना है कि भाई इस फॉर्मेट में कौन-कौन से कॉलम्स है जो आप लोगों के पास है। जैसे सपोज करिए आपको आइटम नेम डालना है, एसकेयू डालना है, एचएसएन डालना है, आपको जो जो डिटेल्स एंटर करनी है वो वो एंटर कर सकते हैं और उसके अलावा जितनी डिटेल्स है आप स्किप कर सकते हैं। ऐसा कोई नहीं है कि मैंडेटरी है ऑल डिटेल्स, बट हाँ याद रखिएगा कुछ डिटेल मैंडेटरी होती हैं। जैसे कि आप लोगों को सबसे पहले तो आइटम का नाम डालना होगा, वेरी इंपॉर्टेंट, आइटम का नाम बहुत जरूरी है। जो जो चीजें मैंडेटरी है वो मैं आपको बता देता हूं। अगर आप जीएसटी लगा रहे हैं तो आपको एचएसएन कोड भी देना है और अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको यूनिट भी देना पड़ेगा, ठीक है। उसके अलावा आप जितनी भी चीजें हैं वो आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जैसे ही इसमें डली हुई हैं और उसके अकॉर्डिंग आप यहां पे एंटर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आप लिखना चाहें लिखें। उसके अलावा आपको रेट एंटर करना है तो रेट भी एंटर कर सकते हैं। रेट एंटर करना मैंडेटरी है। तो ये जो फील्ड्स हैं, चार फील्ड्स, ये आपकी मैंडेटरी हैं। उसके अलावा आप लोगों को यहां पर अपना प्रोडक्ट टाइप भी बताना है कि भाई आप किस तरह का प्रोडक्ट्स यूज कर रहे हैं, यानी गुड्स है या सर्विसेज है, तो आपको ये भी बताना पड़ेगा, ये भी एक मैंडेटरी चीज है। उसके अलावा आप लोगों को अगर जीएसटी लगाना है तो जीएसटी लगाने के लिए आपको इंटर स्टेट्स रेट भी बताना पड़ेगा। तो ये दो रेट आप स्पेसिफाई जरूर करिए अगर आपके पास जीएसटी है तो। उसके अलावा आपके पास अगर कोई स्टॉक ओपनिंग स्टॉक पड़ा है तो आप लोग ओपनिंग स्टॉक की डिटेल्स यहां बता सकते हैं, और आप लोगों को अगर आपके पास कोई स्टॉक इन हैंड पड़ा है तो उसकी डिटेल्स आप यहां बता सकते हैं, और उसके अलावा आपको स्टॉक का जो रेट दिया हुआ है इनिशियल स्टॉक का, वो आप यहां बता सकते हैं। तो इन कॉलम्स को आप फिल कर दीजिए। इसके अलावा जितने भी कॉलम्स हैं आप चाहें तो फिल करें, चाहें तो ना फिल करें। तो इसके अलावा कोई भी डिटेल आपको देनी है वो आपकी मर्जी है, आप अपने हिसाब से दे सकते हैं। अदरवाइज ये जो डिटेल्स मैंने अभी मार्क कर रखी है स्क्रीन पर, ये डिटेल्स फिल करना आप लोगों के लिए मैंडेटरी है। यानी आइटम का नाम देना जरूरी है, एचएसएन कोड देना जरूरी है, रेट देना जरूरी है, प्रोडक्ट टाइप आपको देना है, यूनिट आपको देना है, पीसेस है या केजी है या कुछ भी है। आपको स्टॉक है तो दीजिए, अदरवाइज इसको छोड़ सकते हैं। रेट है जीएसटी का तो वो दीजिए, अदरवाइज इसको छोड़ सकते हैं। तो ये सारी चीजें आप जैसे ही फिल कर लेते हैं उसके बाद आप लोगों का जो स्टॉक है वो क्रिएट हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको एक फाइल दिखाता हूं जिसके अंदर मैंने ये इंफॉर्मेशन डाल रखी है। आप देखिए मैंने कुछ ही इंफॉर्मेशन यहाँ पे एंटर की हुई है। अब इस इंफॉर्मेशन को मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ। लेट सपोज मैंने ये तो डाल रखा, यहाँ पर मैंने तीन नए प्रोडक्ट डाल दिए हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इसका H S N code, S K U जो भी आप देना चाहें वो आप दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस कर दिया है और ये चेंजेस करने के बाद मैं यहाँ पर इसे अपलोड करने वाला हूँ। तो आपका क्या है और आपके पास हैंड इन हैंड कितना है, आप जीएसटी कितना लगा रहे हैं, वो सब कुछ यहाँ पे स्पेसिफाई कर सकते हैं। अब मैंने ये कर दिया है। अब चलिए दोस्तों क्या करते हैं, इस फाइल को करते हैं सेव, और सेव करने के बाद इसे करते हैं Zoho Book के अंदर अपलोड। तो देखिए क्या होगा। Zoho Book में अपलोड करने के लिए सबसे पहले चूज फाइल करिए, और चूज फाइल करने के बाद वो फाइल जो मैंने अभी यहां पर स्टॉक डालो के नाम से फाइल मैंने बनाई थी, इसे मैं क्या कर रहा हूं, ओपन कर रहा हूं। वाले हैं अपलोड कर दी हमने। अब अपलोड करने के बाद आप लोगों को करना है सिंपली नेक्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट प्रेस करते ही आप लोगों को यहां पर इंपोर्टेड फाइल्स जो आपके पास है उसमें कौन-कौन से हेडर्स हैं वो आपको यहां पे दिखाई दे रहे हैं। भाई जो आपने फाइल इंपोर्ट किया है उसमें कौन-कौन से हेडर हैं, कौन-कौन से सेक्शंस हैं, ये आपको दिखाई दे रहे हैं। हो सकता है वो सेक्शन अलग-अलग हों तो ये भी हो सकता है। ठीक है, तो आपके जो कॉलम्स के नाम हैं वो क्या बिल्कुल सेम है। देखिए यहां पर ध्यान से देखने वाली बात यह है कि अगर आपके फाइल में नेम ऑफ कॉलम अलग-अलग है तो आप उसे टैग भी कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आपके पास आइटम नेम का कॉलम हो। अब यह भी जरूरी नहीं है कि आप लोगों को यहां पर एसकेयू नाम से आपके पास कॉलम हो। आपका डेटा, आपका जो फाइल है Excel का, वो अलग टाइप का भी हो सकता है। उसमें जरूरी नहीं है कि आप लोगों के पास अकाउंट हो, प्रोडक्ट टाइप हो, स्टेटस हो, ये सारे कॉलम ना हो। हो सकता है आपके पास सिंपल आइटम का नाम हो एक, उसके अलावा रेट हो, उसके अलावा आपके पास सिर्फ यूनिट हो, ठीक है, पीसेस में बस, उसके अलावा कोई डिटेल हो ही ना आपके पास, या इनिशियल स्टॉक हो, इनिशियल रेट हो, दैट्स इट, उसके अलावा कोई डिटेल हो ही ना, तो आप उन्हें टैग नहीं करेंगे। सिंपली आपको बताना पड़ेगा कि एक्चुअली जो आइटम का नाम आप वहां लिख रहे हैं, हो सकता है आपने स्टॉक आइटम लिखा हो, तो आपको यहां पर ये जो कॉलम दिए ये Zoho Books के हिसाब से आपको कॉलम भी दिए गए हैं कि भैया टैग कर दीजिए कि Zoho Books में जो फील्ड है वो आइटम नेम है, आपने जो लिखी है आपकी Excel फाइल के अंदर हो सकता है स्टॉक नेम से लिखी है, तो स्टॉक नेम ले लीजिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि टैगिंग हो जाएगी, मैप हो जाएगा, आपका जो डेटा है वो मैप हो जाएगा, करना होगा। ये देखिए मैं आपको चेक करा देता हूं। देखिए मैंने इस फाइल को दोबारा से ओपन कर दिया और मैंने यहां पे स्टॉक आइटम की जगह, मतलब आइटम नेम की जगह मैंने यहां लिख दिया है स्टॉक आइटम, आइटम नेम की जगह मैंने लिख दिया है stock item, control S press कर दिया और इस फाइल को मैं कर रहा हूं क्लोज। उसके बाद मैं वापस आ रहा हूं और प्रीवियस कर देते हैं फिर से, और इसको यहां रिमूव कर देते हैं, फिर से डालते हैं इस फाइल को। आप देखिएगा दोस्तों मैं यहां पे स्टॉक डालो वाली फाइल डाल रहा हूं, ये मैंने स्टॉक डालो वाली फाइल डाल दी है। उसके बाद अब हम कर रहे हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट करते ही आप देखिए यहां पर आइटम नेम यहां खाली दिख रहा है। अब उसे समझ नहीं आ रहा कि कौन सा कॉलम है जो आपकी फाइल के अंदर है, तो आपको टैग करके बताना पड़ेगा भाई आप लोग यहां पर एक कॉलम बनाकर बैठे हैं स्टॉक आइटम, तो ये item name is a stock item, ये आपको बताना पड़ेगा। अगर आपका सेम कॉलम नेम है तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन अगर कॉलम के नाम आपने अलग-अलग बना रखे हैं तो आपको टैगिंग यानी मैपिंग करनी होगी Zoho Books की फील्ड्स और अपनी फील्ड्स को मैप करना होगा। बस इतना करने के बाद आपको क्या करना है, तो यहां पर इंटरेस्ट रेट परचेज जो है परसेंटेज बता रखा है आपने, इंटरेस्ट रेट टैक्स रेट बता रखा है, तो वो आप यहां पे बता दीजिए। नेक्स्ट करिए। नेक्स्ट करने के बाद आप लोगों को मैपिंग फील्ड दिखाई दे रही है जो अनमैप करी है वो तो दिक्कत नहीं है, लेकिन आप नेक्स्ट करिए, इंपोर्ट कर दीजिए। जैसे ही आप इंपोर्ट करेंगे ये देखिए आपकी एसकेयू भी इंपोर्ट हो गई, आपके पास ये प्रोडक्ट भी इंपोर्ट हो गए। वेरी सिंपल वेरी इंटरेस्टिंग। ये देखिए तीनों प्रोडक्ट्स आपके आ चुके हैं और अब आप इसे खोलकर देखना चाहते हैं तो भैया देख सकते हैं, ये लीजिए, इसकी काफी सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे शो हो रही है और आप चाहें तो इससे रिलेटेड आप इसकी इमेजेस भी ब्राउज करके डाल सकते हैं। ये भी एक कमाल की टेक्निक है। तो आई थिंक इस video में आप लोगों को पता चल चुका होगा कि कैसे आप इंपोर्ट कर सकते हैं बहुत सारी Excel फाइल्स में से स्टॉक को Zoho Books के अंदर और फिर आप काम को तेजी से कर सकते हैं। तो आई थिंक इस video में आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। अगली video में एक और नए कंटेंट के साथ आप बात करेंगे और आपको बताएंगे कुछ नया अच्छा और बढ़िया सा ऑप्शन। मिलते हैं अगली video में। Thank you so much for watching this video. Have a wonderful day दोस्तों। Happy learning, bye.